हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel exam for you में। आपने YouTube की बहुत ही शानदार और जानदार वीडियो पर क्लिक कर दिया है। दोस्तों, आप सभी वीडियो देख रहे हैं, YouTube पर ट्रेंडिंग कर रहा है कि आपका रात को आठ बजे आज रिजल्ट आ जाएगा। क्या इसकी सच्चाई है, मैं आपको आगे बताने जा रहा हूं, तो आप वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखें अगर आपको सच्चाई जाननी है कि आठ बजे तक आपका रिजल्ट आ जाएगा। कट ऑफ क्या जाने वाली है, फिजिकल कब होगा, Result Date क्या होने वाली है, सभी बातें मैं आपको साथ साथ बताऊंगा, तो आप वीडियो के साथ एंड तक बने रहें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको सभी का नोटिफिकेशन मिलता रहे। दोस्तों, पहला सवाल है, क्या आज आपका रिजल्ट आ जाएगा? आज आपका रिजल्ट नहीं आया है। पहले खबर थी कि टेंटेटिव डेट आपकी इकतीस जनवरी है, लेकिन आज आपका रिजल्ट नहीं आया है। फिजिकल कब से होगा स्टार्ट? फिजिकल जो है आपका मार्च में खिसक सकता है। जी हाँ, पहले फरवरी में बताया जा रहा था कि आपका फरवरी में फिजिकल हो सकता है, लेकिन रिजल्ट नहीं आया इकतीस जनवरी को। आपका फिजिकल जो है मार्च में जा सकता है। पंद्रह सौ का होगा, पंद्रह हज़ार का होगा आपका फिजिकल। रिजल्ट ना आने के क्या कारण हो सकते हैं दोस्तों? कोरोना काल चल रहा है, कॉपी आपकी चेक नहीं हुई, ये सभी बातें हैं रिजल्ट ना आने के। फिजिकल क्या मार्च में होगा? जी हाँ, मार्च में हो सकता है आपका फिजिकल, मार्च में खिसक सकता है। अभी कोई अपडेट नहीं आई है, लेकिन आपका रिजल्ट नहीं आया है इकतीस जनवरी को, तो इसके कारण आपका फिजिकल भी लेट हो सकता है थोड़ा। फाइनल रिजल्ट कब तक आ जाएगा? फाइनल रिजल्ट दोस्तों आपका मार्च में अगर फिजिकल होगा तो अप्रैल के आसपास आपका रिजल्ट आएगा। थोड़ा इसमें प्रोसेस हो सकता है, लेट चल रहा हो, लेट ही आपका फिजिकल कराया जाएगा, देन लेट ही आपका ज्वाइनिंग लेटर दिया जाएगा। कट ऑफ क्या जाएगी? जो बोला वही सच, क्या होगा अब आगे? दोस्तों कट ऑफ मैं आपको बता दूंगा, आप टेंशन बिल्कुल ना लें, तैयारी में जुटे रहें, फिजिकल की तैयारी शुरू रखें। जो मैं बोलूंगा आपको कट ऑफ का, अगर आप इतने नंबर लेकर आ रहे हैं तो तैयारी शुरू करें। अब क्या होगा आपका आगे? कुछ नहीं होगा, फिजिकल करवाया जाएगा, हंड्रेड परसेंट करवाया जाएगा, आप टेंशन बिल्कुल ना लें। जल्दी से जल्दी नोटिफिकेशन भी आ सकता है UP Jail Warder और Fireman का, क्यों नहीं आया, सभी बातें मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा, तो आप वीडियो के साथ एंड तक जरूर बने रहें। कट ऑफ देख लेते हैं मेल कैटेगरी की। अगर आप जनरल में हैं, अस्सी से पिचासी क्वेश्चन सही कर कर आए और एक सौ साठ से एक सौ सत्तर नंबर आपके आगे, तो तैयारी शुरू कर दे फिजिकल की। दोस्तों जी जान से लग जाए, फिजिकल हंड्रेड परसेंट होगा। अब नहीं तो दस दिन बाद होगा, बीस दिन बाद होगा, लेकिन हंड्रेड परसेंट होगा आपका फिजिकल। ओबीसी में पिचहत्तर से अस्सी क्वेश्चन, एक सौ पचास से एक सौ साठ नंबर। एससी में सत्तर से पिचहत्तर, एक सौ चालीस से एक सौ पचास नंबर। एसटी में पैंसठ से सत्तर और एक सौ तीस से एक सौ चालीस नंबर अगर आपके हैं तो तैयारी शुरू रखें, अपनी जारी रखें। एक्स सर्विसमैन में पचपन से साठ, एक सौ दस से एक सौ बीस नंबर।
वहीं फीमेल की देख लेते हैं, अगर आप जनरल में पिचहत्तर से अस्सी क्वेश्चन सही कर कर आए हैं 150 से 160 नंबर आपके आ जाएंगे। अगर आप ओबीसी में 70 से 75 क्वेश्चन 140 से 150 नंबर, वहीं एससी कैटेगरी में पैंसठ से 70 क्वेश्चन 130 से 140 नंबर, वहीं एसटी फीमेल में 55 से 60 110 से 120 नंबर आपके आ जाएंगे। तो तैयारी शुरू रखें। वहीं एक्स सर्विसमैन में 50 से 55 क्वेश्चन अगर आप ठीक कर कराएं 100 से 110 नंबर आपके आ जाएंगे। तो तैयारी शुरू रखें। और दोस्तों फिजिकल होगा आपका, बॉयज़ की जो रेस होगी 4.8 किलोमीटर की रेस है, आपको 25 मिनट या उससे कम समय में पूरी करनी है। वहीं फीमेल की 2.4 किलोमीटर की रेस है, 16 मिनट या उससे कम में करनी है। और फीमेल का वेट जो है 40 किलोग्राम से अधिक मांगा हुआ है। अगर आपका वेट 40 किलोग्राम से कम है तो अपना वेट बढ़ा लें, आपको समय मिल गया क्योंकि रिजल्ट में देरी हो सकती है। तो अपना वेट बढ़ा लें, खा पी लें, अच्छे से डाइट अपनी प्रॉपर मेंटेन करें क्योंकि आपको समय मिल गया है और 10 से 15 दिन का। अगर आपका कोई क्वेश्चन, कोई क्वेरी, कोई डाउट रह गया हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करके जरूर जाना EXAM 4U चैनल को, ताकि आपको पल पल की अपडेट मिलती रहे। घंटी के बटन को जरूर ऑन कर लेना। तो दोस्तों इस वीडियो में इतने वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।